पढ़ने के बाद अब हम लोग आज पढ़ेंगे CSS List. और इससे पहले भी जो हम लोगों के पास कंटेंट था वो उसकी वीडियोस मैं बना कर डाल चुका हूँ, आप लोगों को समझा चुका हूँ with the help of practical and theory also. So if you want to, uh, see and cover your, your, uh, this paper, so please, uh, watch my previous video according to, uh, the CSS framework. Okay, so let us start the new topic in CSS framework, uh, is the W3.CSS list and table. So now, uh, we will start, uh, the topic. Uh, so if you want, if you like, uh, this, uh, particular lecture, so please like and subscribe, share also with friends. Okay, तो चलिए शुरू करते हैं। अब हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे, अ, जो हमारा होगा लिस्ट। ठीक है, लिस्ट के बारे में भी वही है कि अगर आपको जो है अपना, अ, डेटा डिस्प्ले करना है तो आप वहाँ पे अपना डेटा डिस्प्ले कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें हम लोगों ने कई सारी चीज़ें देख ली थी पहले भी, और इससे पहले टेबल में भी हमने देखा। टेबल में क्या देखा कि अगर कोई भी डेटा हमको डिस्प्ले करना होता है वो टेबुलर फॉर्म में होता है। ठीक है, और लिस्ट की बात करेंगे तो यहाँ लिस्टेड फॉर्म में होगा। जैसे किसी भी चीज़ को मान लीजिए आपको डिफाइन करना है और कई सारी चीज़ें, अ, कई सारे कंटेंट हैं, उनको आप डिफाइन करना चाह रहे हैं, तो with the help of, uh, list आप एक ही लिस्ट में सारे कंटेंट को डिफाइन कर देंगे। ठीक है, तो बार-बार इधर उधर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे ये जो होता है, इसका जो क्लास होता है, हम लोगों ने पहले भी एच टी एम एल में पढ़ लिया है, यू एल और ओ एल। ठीक है, यू एल का मतलब अनऑर्डर लिस्ट होता है, ओ एल का मतलब ऑर्डर लिस्ट होता है, और उसमें भी डिफरेंसेस आपको बहुत अच्छे से बताया था, शायद याद होगा। और एक बार मैं फिर से बता देता हूँ कि यू एल क्या होता है, अनऑर्डर लिस्ट होता है जिसका कोई ऑर्डर नहीं होता है कि पहले नंबर पे कौन आएगा, दूसरे नंबर पे कौन आएगा। ठीक है, इस तरीके से। और ऑर्डर लिस्ट जो होता है वो आपको जो डिस्प्ले होती है वो 1 2 3 4 में होती है, कॉम रोमन में हो सकती है, ए बी सी करके हो सकती है, अपर केस लोअर केस। तो इस तरीके से आप, आप जो है देख सकते हैं कि ऑर्डर्ड और अनऑर्डर्ड लिस्ट में। ठीक है, डिफरेंस पूछा जा सकता है पेपर में कि ऑर्डर लिस्ट और अनऑर्डर लिस्ट क्या होती है, तो आप इजीली इसको जो है आ, बता सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पे यूएल प्रोग्राम्स हमारे उसी तरीके से लिखने हैं। इसका जो सिंटैक्स होता है बस उसमें जो है हम लोग लिख देते हैं, एच टू में बेसिक लिस्ट लिख देते हैं, और जो इसका क्लास होता है वो हम डिफाइन कर देते हैं W three dash U L, वो भी डबल कोट्स में आपके टेक्स्ट के अंदर। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें होती हैं यहाँ पे, और प्रोग्राम काफ़ी जी है सारी चीज़ें। और फिर एक बार बोलूँगा कि जब भी आप ये डब्ल्यू थ्री सी एस एस के प्रोग्राम रन कराएंगे तो वहाँ पे आपको क्या करना होगा कि इन सारे प्रोग्राम्स को आपको रन कराने के लिए आपको जो है नेट को ऑन रखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, तो वो सारी चीज़ें होंगी यहाँ पे। तो अब हम लोग चलिए देख लेते हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है। ठीक है, आ, तो आ जाते हैं अपने इस पर एडिटर पे। एडिटर पे आ गए हम यहाँ पे, ठीक है। और ये वाला जो प्रोग्राम हमने लिखा है, इस प्रोग्राम को जो है हम यहाँ से लिख लेंगे। एक मिनट ज़रा अच्छा देख लेते हैं, कुछ प्रॉब्लम कर रहा है सेलेक्ट, अगर सेलेक्ट करने की बात करें तो ये थोड़ा सा आज प्रॉब्लम कर रहा है सिलेक्शन में, ठीक है। जैसे ये हमने लिया और देखते हैं कि यहाँ पे क्या काम करेगा ये कि नहीं करेगा, ठीक है। फ़िलहाल अभी के लिए नहीं कर रहा, ठीक है। एक बार जो है हम इसको फिर से ऑफ करके ऑन करेंगे, आ, देखते हैं क्या प्रॉब्लम हो रही है थोड़ी सी, ठीक है। ये अगर ऐसे ही चलेगा तो फिर प्रोग्राम हो नहीं पाएगा। तो इस प्रोग्राम को अब हम लोग देखेंगे। आ, आ गए हैं अपने यहाँ पे लिस्ट पे और इस प्रोग्राम को हम कॉपी कर ले रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग आ गए हैं और इस प्रोग्राम को हमने जो है अपने ये जो नोटपैड का एडिटर है उसमें हम लोग लिखेंगे और लिखने के बाद अब हम इसको जो है रन कराएंगे। रन कराने के बाद देखते हैं कि क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे आ गया और यहाँ पे आने के बाद इसको जो है डॉट एच टी एम एल की फाइल जो हमारी ऑलरेडी है उसी में जो है हम इसको जो है रिप्लेस कर दे रहे हैं। और आप लोग जो है इसको देख लीजिएगा कि किस तरीके से ये प्रोग्राम को लिखा जा रहा है। शायद आपको क्लियरली विजिबल हो रहा होगा, ठीक है। अब इस तरीके से हम आ गए और अपने प्रोग्राम को यहाँ पे रन कराएंगे, ठीक है। तो ये आपका रन कर रही है, देख पा रहे हैं यहाँ पे जो है आपको ये प्रोग्राम लिस्टेड फॉर्म में दिख रहा है। कोई ऑर्डर लिस्ट नहीं है, बेसिक लिस्ट है। तो पहले जिल है, ईव है और एडम है। तो ये तीन हमने नाम ले रखे हैं यहाँ पे, यहाँ पे ये आप देख रहे होंगे ये तीन नाम ले रखे हैं। तो आप अगर चाहें तो यहाँ अपना नाम बदल सकते हैं, यहाँ कुछ भी लिख सकते हैं, आपकी मर्जी है। यहाँ पे देखिए क्या हुआ, जो हमने लिखा था ये पैराग्राफ होता है पिक के अंदर, ये पैराग्राफ हमने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। तो I hope कि आप लोग जो है समझ पा रहे होंगे। तो चलिए फटाफट आगे देख लेते हैं कि क्या है, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमने जो है लिस्ट बना दी। अब बॉर्डर लिस्ट में क्या होगा, बॉर्डर लिस्ट में क्या होगा, जो लिस्ट आएगी हमारे उसके चारों तरफ बॉर्डर होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे जब बॉर्डर लिस्ट का यूज करेंगे, W three dash border class का यूज़ करेंगे, ये आप देख पा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में सारी चीज़ें यही हैं। क्लास में हम लोग यहाँ पे करेंगे डब्ल्यू थ्री डैश कंटेनर और दोनों डबल कोट्स में रहेंगे, ठीक है। और यहाँ पे एच टू में हम लोग बॉर्डर लिस्ट डाल देंगे और क्लास जो होगा क्लास में हम डिफाइन कर देंगे W three dash unorder list मतलब यू एल। उसके बाद में कुछ कॉमा वगैरह कुछ नहीं देना है, फिर लिखना डब्ल्यू थ्री डैश बॉर्डर, इसको डबल कोट्स में लिखना, ठीक है, और उसको रन करा लेना है, ठीक है। तो रन करा के देख लेते हैं ये वाला प्रोग्राम भी, ठीक है। तो ये प्रोग्राम अब हमने इसको लिख लिया है, ठीक है। और लिखने के बाद में इसको फिर जाएंगे अपने एडिटर पे और अपने एडिटर पे जाने के बाद हम इसको रन करा लेते हैं। तो देखते हैं किस तरीके से जो है इसका आउटपुट आता है। तो अब हमने यहाँ पे जाके जो है इसको सेव कर दिया है। सेव करने के बाद में अब हम यहाँ पे आ गए अपने डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र पे, उसको हमने रन करा लिया। तो ये देख पा रहे हैं यहाँ पे Vtech Classes जुलाई 2020 आ रहा है। बॉर्डर लिस्ट की बात करें तो ये देखिए चारों तरफ बॉर्डर आ रहा है आपका, ठीक है, हर उसमें। और यहाँ पे टेक्स्ट भी काफ़ी सही से आ रहा है, बिल्कुल बीचों बीच में आ रहा है। तो इस तरीके से आप जो है प्रोग्राम को लिख सकते हैं। इस प्रोग्राम को नोट करना है नोट कर लीजिए, वीडियो को पॉज करके या फिर आप स्क्रीनशॉट लेकर के रख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अगला प्रोग्राम क्या है हमारा, ठीक है, अगला क्या टॉपिक हमारा पढ़ना। तो आ गए यहाँ पे। अब अब होगा, होगा लिस्ट हेडर। लिस्ट हेडर का जो आउटपुट आएगा इस तरीके से आएगा, ठीक है, ये देखिए यहाँ पे। और इसका जो सिंटैक्स होगा ये अनऑर्डर क्लास, उसके बाद में डब्ल्यू थ्री यू एल और डब्ल्यू थ्री बॉर्डर। तो इसको आप लोग जो है करके देखिएगा, ठीक है। अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो हमें कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। तो मैंने सारे प्रोग्राम्स को वैसे भी रन करने के दिखाने की कोशिश की है, एक आध तो आप लोग कर लीजिएगा अपने हिसाब से, कोई प्रॉब्लम होती है तो हमसे पूछ लीजिएगा। उसके बाद सेंट्रल आते हैं और सेंट्रल लिस्ट में क्या होगा, जो भी आपको कंटेंट डिस्प्ले होगा वो आपका एकदम सेंटर में होगा। इसमें भी कुछ नहीं करना, आपको ये प्रोग्राम करके रन करा लेना है, ये सिंटैक्स लिखना है, चेंजेस कहीं नहीं करने, बस चेंजेस क्लास जहाँ पे आप डिफाइन कर रहे हैं उस क्लास में आपको जो करना है उसका चीज़ का नाम दे देंगे, ठीक है। तो आप इन दोनों का सिंटैक्स याद कर लीजिएगा और जो है प्रोग्राम करके देखिएगा, ठीक है। ये देखिए जो हमने इसका आउटपुट निकाला है वो आ रहा है क्या, centred Vtech classes O level July 2020, ठीक है। मैंने रन करा के देखा। अब आप लोग एक बार जो है इस प्रोग्राम को रन करके हमको कमेंट माध्यम में कमेंट में जो है दिखाइएगा। तो देखते हैं कितने लोग जो है प्रोग्राम को एकदम सही सही रन करते हैं। हमें आपके कमेंट्स का वेट रहेगा और अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो आप लोग करिएगा जरूर, ठीक है। मैं सारे प्रोग्राम्स करके दिखा सकता हूँ, लेकिन ये फिर आप लोग कब करोगे, ठीक है। कलर लिस्ट के बारे में करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, ये सिंटैक्स है कलर लिस्ट का, ठीक है। और जो है यहाँ पे जो भी आप कलर दे देंगे, देखिए Vtech Classes O Level और जुलाई 2020 ये हमने ग्रीन कलर लिया है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है आपको कलर में दिख पाएगा। तो ये क्लास भी आपको ऊपर जो है हमने हाईलाइटेड कर दिया सिंटैक्स को, तो आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब ये कलर लिस्ट आइटम है। अब कलर लिस्ट आइटम का प्रोग्राम हम जो है आपको रन करके दिखा देंगे कि किस तरीके से इस कलर लिस्ट आइटम को जो है करना है। ये प्रोग्राम हमने लिख रखा है आप लोगों के लिए। तो ये जितने तीन प्रोग्राम्स हमने तीन, तीन प्रोग्राम्स के सिंटैक्स हमने जो है दिए हैं आप लोगों को, तो प्लीज़ जो है इसको आप रन करके दिखाइएगा हमें। और ये जो प्रोग्राम अब हम रन करने जा रहे हैं क्लोजेबल लिस्ट आइटम का, इसमें क्या होगा, क्लोजेबल लिस्ट आइटम की क्या होगा कि जो भी लिस्ट होंगी आपकी, ठीक है, तो वहाँ पे क्रॉस बन के आएगा। तो आप चाहें तो उस चीज़ को हटा सकते हैं, चाहे तो नहीं हटा सकते, तो ये आप पे डिपेंड होगा, जैसे भी आप करना चाहें। तो इस, ये प्रोग्राम थोड़ा सा अच्छा है और इसको जो है आप करेंगे तो वाकई में जो है इसका यूज समझ पाएंगे। और ये जो है वेब पेज के नज़रिए से भी काफ़ी अच्छा होता है। यहाँ पे जो हमको मेन चीज़ देखनी है वो ये है U L class equals to U L unorder W three dot card equals to four और ये list class equals to W three dot display container, ठीक है। यहाँ पे हमने अपना मैसेज प्रिंट कराया है, ठीक है। और आगे जो इसकी क्लास देंगे, ठीक है, जो इसकी क्लास देंगे उसको जो है काफ़ी सही से याद रखना है। ये डिस्प्ले कंटेनर में हम लोग कर, करा लेंगे। और ये जो क्लिक होगा ऑन क्लिक पे, ये पूरी एक लाइन है यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ठीक है। तो इसमें कोई वो नहीं है। एक बार एल आई ओपन करेंगे, लास्ट में एल आई क्लोज कर देंगे, ये पूरा एक लाइन है और ऐसे ही ये एक लाइन है, ठीक है। इसका जो डिस्प्ले होगा आपके माउस के मूवमेंट पे होगा, ठीक है। जब आपका माउस का मूवमेंट होगा तब होगा। तो चलिए इसको पहले लिख लेते हैं। लिखने के बाद आपको जो है इसका रन करा के आउटपुट देख लेते हैं कि कैसा आएगा और उसमें क्या डिफरेंसेस हैं, ठीक है। कोड थोड़ा सा लंबा है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत टफ है। कोड वही है, थोड़ा सा लंबा हो गया क्योंकि कई सारे इसमें जो है मेथड्स यूज़ हुए हैं, कई सारी क्लासेस का हम लोगों ने डिफरेंट डिफरेंट टाइप से यूज़ किया है, तो वो सारी चीज़ें ये। अब हमने यहाँ पे प्रोग्राम लिख लिया है, इसको रन करा लेते हैं, ठीक है। और रन करा लेंगे और रन कराने के बाद में और इसका आउटपुट देखेंगे। फाइल उसी नेम से सेव करनी है, file name dot H T M L के नाम से। तो चलिए यहाँ पे रन करा के देखते हैं। ये देखिए ये आ गया Vtech classes item item item, ठीक है। तो ये क्लोजेबल लिस्ट है, ठीक है। और इसको आप यहाँ से जो है देख सकते हैं इस चीज़ को। एक बार फिर से इसको हम रन कराने की कोशिश कर रहे हैं सही से। कुछ प्रोग्राम में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है, तो अब हम लोग देखेंगे इसको इस तरीके से आप जो है यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो ये आउटपुट है और आप प्रोग्राम को रन करके ज़रूर दिखाइएगा कि क्या जो है इसमें डिफरेंसेस हैं। कलर वाले दोनों कर लीजिएगा, कलर वाले मैंने नहीं किया है। अब अगला देखते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, इसका आउटपुट आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो इस तरीके से जो है ये प्रोग्राम रन करते हैं। तो आपको अगर इसका आउटपुट लेना है तो आप जो है प्रोग्राम जो भी बनाएंगे, प्रोग्राम का मैंने जो पहले भी दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, आ, सारी प्रोग्राम्स को डिफाइन करके आप लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि प्रोग्राम को जो है रीड कर सकते हैं और उसका सिंटैक्स भी लिख सकते हैं। तो आगे जो है हम लोग यूज़ करेंगे, ये देखेंगे यहाँ पे हावर कलर, हावर कलर हमने जो बता रखा है कि W three dash hover dash colour के क्लास के नाम से यूज़ करते हैं। इसका सिंटैक्स ये होता है, ठीक है। ये सिंटैक्स आप हावर कलर के जो भी देंगे वो W three dot hover dot colour का नेम दे देंगे, ठीक है। उसके बाद में जो मैसेज आपको प्रिंट करना है वो उसके बाद में लिस्ट कैसी हो, ठीक है। तो ये सिंटैक्स है, आप लोग इसको नोट कर लीजिए, ठीक है। और इसका जो प्रोग्राम हमने रन कराया था वो इसका आउटपुट ऐसा आया था, ठीक है। आप जैसे भी माउस का मूवमेंट करेंगे वहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे कि किस तरीके से इसको करना है, ठीक है। सिंटैक्स जरूर लिख लीजिएगा क्योंकि सिंटैक्स यूजफुल रहने वाला है। अगर आपको सिंटैक्स ही नहीं याद होगा तो फिर आप प्रॉब्लम में फंस सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं।
और ये जो आपको मैं बोल रहा हूँ सिंटैक्स, इसका जो है मैं आशा करता हूँ कि आप लोग प्रोग्राम बना के मुझे कमेंट माध्यम में भेजेंगे और मैं जो है इसको देख पाऊँगा, और बाकी आपकी मर्ज़ी है। और अगला अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं जो प्रोग्राम हम लोग देखेंगे, इसमें ये जो है प्रोग्राम हमारा लिस्ट विथ पैडिंग आएगा। पैडिंग का मतलब चारों तरफ से मार्जिन छोड़ना, ठीक है, कई बार बता चुके हैं। तो अब हम लोग यहाँ पे जो देंगे वो बॉर्डर दे देंगे, स्टाइल 50% कर देंगे। पैडिंग क्या होगी हमारी, स्मॉल होगी, देख पा रहे होंगे ये सिंटैक्स जो है हमारा, ठीक है, यही इंपॉर्टेंट सिंटैक्स है, इतना ही यूज़ करना है प्रोग्राम में, बाकी सारी वही चीज़ें होंगी, ठीक है। तो आप लोग समझ पा रहे होंगे। और इसको जो है हम लोग अपने जो है डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में लिख के रन कराएंगे, ठीक है। ये आ गए अपने एडिटर पे और यहाँ पे हमने जो है इस प्रोग्राम को नोट किया है और नोट करने के बाद में इस प्रोग्राम को क्या किया है हमने यहाँ पे सेव कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे हम गए और इस प्रोग्राम को हमने सेव कर लिया डॉट एच टी एम एल के नाम से, ठीक है। और एच टी एम एल के नाम से सेव करने के बाद में अब हम इसको रन कराएंगे तो देखते हैं क्या आता है। ये देख पा रहे हैं, ये पैडिंग है बराबर है, ये पैडिंग स्मॉल है, ये बाय डिफ़ॉल्ट पैडिंग है और ये पैडिंग लार्ज है, ठीक है। इसमें डिफरेंस क्या है वो देख लीजिए। देखिए लार्ज वाले में क्या है, काफ़ी ज़्यादा स्पेस छूटा है, ये बीच वाला, और इसमें क्या है डिफ़ॉल्ट में बाय डिफ़ॉल्ट इतना ही लेता है, और स्मॉल पैडिंग में क्या होगा कि स्मॉल पैडिंग ये है। तो इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे इसको प्रोग्राम को और आउटपुट दोनों को आप देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छे से। तो इस तरीके से आपको प्रोग्राम नोट करना है तो नोट कर सकते हैं, और अपने पास वीडियो को पॉज करके भी जो है कोई भी अगर प्रॉब्लम है तो उसमें समझ सकते हैं। तो इस तरीके से हमारी पैडिंग लिस्ट हो जाती है, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं और क्या हमें देखना है। तो ये हमारा पैडिंग लिस्ट का कुछ एग्जांपल हमने दे रखा है, तो ये आप देख सकते हैं। उसके बाद में CSS विड्थ, ठीक है, मतलब यहाँ पे जो हम लोग देखेंगे उसमें ये देखेंगे किस तरीके से चौड़ाई वगैरह इसकी होती है। तो इसमें जो है हंड्रेड परसेंट हमने कर रखी है, ठीक है। वैसे बाय डिफ़ॉल्ट जो हंड्रेड परसेंट ही होती है, आप अपना चाहें तो थर्टी परसेंट कर सकते हैं, जो भी चाहे यहाँ पे जैसे हमने यहाँ पे भी लिखा थर्टी परसेंट, आप फिफ्टी परसेंट कर सकते हैं या वन हंड्रेड फिफ्टी कर सकते हैं, जो भी। और तो इसका ये सिंटैक्स है, ये भी प्रोग्राम आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। और ना हो तो हमसे बता दीजिएगा, हम आपको जो है ये प्रोग्राम करके दिखा देंगे, ठीक है। तो ये समझ पा रहे होंगे। तो इस तरीके से जो है आपको प्रोग्राम्स को करना है और करने के बाद में रन करके देखना है। और टीनी मतलब छोटी लिस्ट, कल हमने टेबल बताई थी, जैसे टीनी टेबल होती है वैसे टीनी लिस्ट होती है। यहाँ पर भी क्या करना है, वही सारे चीज़ें लिख देनी है, ठीक है। और ये आपका सिंटैक्स हो जाएगा।
तो ये सिंटैक्स मैंने इसलिए किया है क्योंकि अभी स्टार्टिंग से मैंने इतने प्रोग्राम्स आप लोगों को करके दिखा दिए हैं कि आप लोग ये ना कह सको कि आपने खुद प्रोग्राम जो हमको बताया नहीं और आपने कहा कि जो है स्टूडेंट्स ही करके दिखाएँ। तो मैंने बहुत सारे प्रोग्राम्स करके दिखा दिए हैं और अभी जो हमें इंपॉर्टेंट लग रहा है वो हम आपको करके दिखा रहे हैं। फिर भी और सिंटैक्स मैं दे दे रहा हूँ, सिंटैक्स में कुछ नहीं, सिंटैक्स को लिखना है एज इट इज़, जैसे सारे प्रोग्राम्स लिख रहे हैं वहाँ पे केवल क्लास के पास जा करके सिंटैक्स को चेंज कर देना, आपके प्रोग्राम इजीली रन होंगे, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। बट नेट ऑन होना चाहिए, फिर मैं बार बार बोल रहा हूँ इसलिए क्योंकि जो लाइब्रेरीज होती हैं वो ऑनलाइन ही हैं, इस वजह से नेट की ज़रूरत है, अदरवाइज नेट की कोई ज़रूरत नहीं थी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। स्मॉल लिस्ट भी हो गया इसका सिंटैक्स, और ये लार्ज लिस्ट इसका सिंटैक्स हो गया। तो आप लोग वीडियो को पॉज करके इसके सिंटैक्स को नोट कर लीजिएगा। मैं दोनों एक बार फिर से ये ये वाला जो है ये स्मॉल का है, यहाँ पे आप स्मॉल देख पा रहे होंगे, और ये लार्ज है। तो इसमें जो कंटेंट आपका दिखेगा लिस्ट में वो लार्ज कंटेंट दिखेगा। आई होप आप लोगों ने नोट कर लिया होगा। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। एक्स्ट्रा लार्ज, एक्स्ट्रा लार्ज का भी सिंटैक्स हमने एक्स लार्ज कर दिया है, और एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा लार्ज उसका भी सिंटैक्स हमने लिख दिया है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग करके देख लीजिएगा, ठीक है। ये ट्रिपल एक्स लार्ज है और इसका भी सिंटैक्स है। तो ये सारी चीज़ें कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको केवल जहाँ पे लार्ज लिख रहे हैं वहाँ पे डब्ल्यू थ्री डैश के बाद में एक्स एक्स लार्ज, फिर ट्रिपल एक्स लार्ज, तो जिस तरीके से आप करेंगे वो आपको डिस्प्ले होता रहेगा, ठीक है। अब जंबो लिस्ट के बारे में बात करते हैं। जंबो लिस्ट के बारे में बहुत बड़ा है, जो होता है हमारा कंटेंट वो डिस्प्ले होगा, ठीक है। इसका भी हमने सिंटैक्स यहाँ पे दे दिया है। तो इस तरीके से क्या होता है कि आप लोग कर सकते हैं। तो चलिए आज का टॉपिक यहीं लिस्ट पे फिनिश करते हैं, और आई होप कि ये जो हमने आपको होमवर्क दिया है ये होमवर्क आप हमें करके दिखाएंगे और कमेंट में आप हमें आउटपुट इसका ज़रूर दिखाएंगे। और अगर आप लोगों को कोई डाउट लगता है कि हमने प्रोग्राम्स क्यों नहीं करके दिखाए, तो अगर आप लोग चाहेंगे, बहुत सारे कमेंट्स मुझे ऐसे आएंगे कि आप प्रोग्राम बना के दिखा दीजिए, तो मैं प्रोग्राम बना के दिखा दूंगा। अदरवाइज़ आप लोग करें और हुआ आपका जो प्रोग्राम आपने बनाया है उसका जो आउटपुट एक्चुअल में आया है या नहीं आया है, इसका जो है हमें रिप्लाई ज़रूर करिएगा, ठीक है। हमें वेट रहेगा आपके आंसर्स का। और अब इसके आगे हम लोग पढ़ेंगे जो आपका नया टॉपिक होगा, उसमें हम लोग देखेंगे कि ग्रिड क्या होती है, इमेजेस क्या होती है, क्योंकि दो ही पार्ट हमारे छूट रहे हैं। तो इस तरीके से आप लोग जो है हमें अपना आंसर दीजिएगा, हमें वेट रहेगा आपके आंसर्स का। और पढ़ते रहिए, डाउट हो तो पूछते रहिए। बहुत ही जल्दी ये सारे पेपर्स ख़त्म करने के बाद में आप लोगों के लिए हम मॉक टेस्ट लेकर के आएंगे, ठीक है, और जिससे आपको काफ़ी मदद मिलने वाली है। तो चलिए इस लेक्चर को यहीं ख़त्म करते हैं और आप लोग अपना ख्याल रखिए।
और लाइक शेयर कर दीजिए, और जो हमारे नए लोग हैं वो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारा वीडियो डेली दस बजे अपलोड हो जाता है और जिसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आपका कोई भी टॉपिक ऐसा भी नहीं रहेगा कि जो छूट जाए, क्योंकि अगर आप लोग सब्सक्राइब किए हैं और नोटिफिकेशंस को ऑन किए हैं बेल बजा के, तो आपको तुरंत मिल जाएगा जैसे वीडियो अपलोड हो जाएगा नोटिफिकेशन, तो आप वहां से देख सकते हैं। डाउट हो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि अब आगे टॉपिक क्या होने वाला है। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, ख्याल रखिए और अपना जो है टॉपिक तैयार रखिए, ठीक है। जय हिंद।